हेलो स्टूडेंट्स, आज की जो क्लास होगी वो होगा K V S P G T economics 2023। ये क्वेश्चन पेपर मैं आपको इसलिए सोल्व करवा रही हूँ क्योंकि जो HTET का अभी जो क्वेश्चन आएगा, जो आपका एग्जाम होगा, उसमें ये क्वेश्चन आपके बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। क्योंकि HTET के जो क्वेश्चन हैं वो मैंने सारे सोल्व करवा रखे हैं आपको, तो वहाँ से जो HTET के जो क्वेश्चन पेपर है आप वहाँ से उनको सबको चेकआउट कर लीजिए, उनको देख लीजिए। और जब तक ये एग्जाम होगा तब तक इसी तरह से हम क्वेश्चन पेपर जो भी previous paper other other, अ, एग्जाम में आए हुए हैं उनको हम सोल्व करते रहेंगे। तो पहला क्वेश्चन है इसमें कि what will be the value of mode if value of median in 35 and value of mean in 30। यानी कि मीडियन की वैल्यू इन्होंने दी हुई है 35, मीडियन की दी इन्होंने 35 और जो मीन है उसकी वैल्यू दी है इन्होंने 30। और ये पूछा है कि जो मोड है उसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक, क्या दिया इन्होंने, मीन की वैल्यू दी है, मीडियन की वैल्यू दी है और यहाँ पर आपसे पूछा है कि मोड जो है उसकी वैल्यू क्या होगी, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है कि mean minus mode, mean minus mode equal to होगा 3 मीन, फॉर्मूला आपको लर्न होना चाहिए, मीडियन। अब बस इसमें आप क्या करोगे, वैल्यू को पुट करोगे। मीन कितना दिया हुआ 30, मोड आपको निकालना ही है। उसके बाद 3, यहाँ पर 30 लिखोगे, मीडियन कितना है यहाँ पर 35, इन दोनों का डिफरेंस कितना माइनस फाइव, ठीक है, यहाँ पर 3 है, 30 माइनस मोड। उसके बाद आप देखोगे इनकी अगर मल्टीप्लाई करोगे तो 15 आ जाएगा, इधर माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, इधर ये 30 है, 30 और इसको आप इस साइड ले आओ, ये जो आपका 15 है आप इसको इस साइड ले आओ, ठीक है, आपको पता चल गया ना यहाँ पर माइनस फिफ्टीन आएगा, तो ये इस साइड आकर किस चीज़ का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, और ये इस साइड जाकर किसका हो जाएगा, प्लस का मोड जो है। तो 35, अ, अगर 30 में 15 प्लस करोगे तो कितना आएगा, 45, तो मोड की वैल्यू आ जाएगी 45। तो अब यहाँ पर देखो ऑप्शन फर्स्ट ही इसका क्या रहेगा, राइट रहेगा। तो आप इस तरीके से अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है, चाहे यहाँ से आपको अभी तो उन्होंने मोड पूछा, चाहे वो मीडियन पूछे चाहे मीन पूछे, तो आपको ये फॉर्मूला लर्न होना चाहिए। उसके बाद क्वेश्चन है सेकंड। सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि marks obtain by 9 students in economics और आर द फॉलोइंग, कि अर्थशास्त्र विषय में 9 छात्रों द्वारा प्राप्त जो अंक है वो इस प्रकार से हैं। तो ये सीक्वेंस ही दी हुई है कि 50, 58, 62, 63, ठीक है, सीक्वेंस में ही लगे हुए। तो वो कह रहे हैं कि मीडियन मार्क्स बताओ कितने होंगे। जब यहाँ पर ओड वैल्यू दी हुई है, क्योंकि कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है, तो ये क्या है, 9 क्या है, एक वो ओड वैल्यू है। तो अगर ओड वैल्यू है तो सबसे पहले इसको क्या करोगे, चाहे ओड हो चाहे इवन हो, सबसे पहले इसको हम अरेंज करेंगे सीक्वेंस को। तो ये सीक्वेंस अरेंज ही है कि 50, 58, 62 इस तरीके से अरेंज है, ये ये बढ़ते क्रम में है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि ये यहाँ तक जो नंबर बनते हैं वो 9 है। अगर ओड वैल्यू है तो इसका फॉर्मूला होता है size of Size of n plus one divide by two item, ठीक है, इस तरीके से होता है। या फिर अगर सिंपल लिखो कि अगर ओड का होगा तो हम इसको निकालेंगे इस तरीके से, n plus one divide by two, divide by two. अगर ये इवन का होता, इवन नंबर होता, सिक्स होता, एट होता, टेन होता, तो इस तरीके से होता n by two plus n by two plus one, ठीक है। तो आपका वहाँ पर मीडियन वैल्यू आप इस तरीके से निकालते। तो आप इसको निकाल लोगे कि एन प्लस एन कितने हैं यहाँ पर, nine, nine plus one divide by two, यानी कि टेन डिवाइड बाई टू हो जाएगा, तो पांचवा नंबर का जो होगा वो इसका आंसर हो जाएगा। तो देखो एक दो तीन चार पाँच, तो जो सिक्सटी सिक्स है वो क्या होगी, इसकी मीडियन वैल्यू होगी। तो ऑप्शन सेकंड इसका सही रहेगा। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड। इसमें क्या बोला गया था, mean marks of hundred students, यानी कि मीन मार्क्स आए हैं, मीन निकला है hundred student, marks of hundred students, यानी कि जो एन है वो कितने हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने, हंड्रेड है, और जो उनका मीन निकल कर आया वो कितना आया, फिफ्टी आया। Later on it was found that a score of fifty five was measured as eighty five, what will be the correct value of median, कि सौ विद्यार्थियों के अंकों का माध्य पचास पाया गया, बाद में पता चला, ठीक है ना, later on it was found, यानी कि बाद में देखा गया, पता चला कि एक अंक को फिफ्टी फाइव के बजाय, तो वो कह रहे हैं कि जो फिफ्टी फाइव था ना उसकी बजाय हमने एटी फाइव समझ लिया। तो उसके बाद ये पूछ रहे हैं इसका करेक्ट मीन क्या होगा, करेक्ट वैल्यू ऑफ मीन क्या होगी। तो ये जो मीन आया है ना हमारा वो क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। हमें अब क्या निकालना है, करेक्ट मीन निकालना। तो देखते हैं इसके लिए हम क्या करना होगा कि mean of hundred students equal to fifty, mean कैसे निकालते हो, इस तरीके से निकालते हो, ये करें कि इतना आया फिफ्टी आया, ये आप ऊपर देख लिया आपने कि इसका कितना आया है, कि जो हंड्रेड स्टूडेंट्स का मीन आया है वो आया है फिफ्टी। और मीन निकालने के लिए कैसे फॉर्मूला होता है कि समीशन ऑफ जो सीरीज होती है डिवाइड बाय एन करते हैं, तो ये आप, आपका आ गया फिफ्टी। अब आपके पास एन है ही, तो आप ऐसे करोगे fifty equal to summation of x divide by hundred, तो कितना हो जाएगा, जो रॉन्ग मीन आया है वो आपका एक तरीके से पाँच हज़ार, ठीक है। यहाँ पर सॉरी जो समीशन ऑफ एक्स आया है ना, समीशन ऑफ एक्स वो कितना आया है, पाँच हज़ार आया है। उसके बाद ही इसकी वैल्यू मीन में जब कन्वर्ट हुई होगी तो वो कितनी आई, फिफ्टी आई। क्योंकि देखो सीरीज होती है, एक ऐसे करते हो ना, जैसे एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो इन जब का सबका समीशन कर दोगे तीन छः दस और पाँच पंद्रह, तो कितने नंबर है, ये पाँच नंबर है, तो आपका मीन कितना आता है, थ्री। तो इसी तरीके से ये जो समीशन ऑफ एक्स लिखा हुआ है ये, ये एक्स सीरीज है, और जो ये पंद्रह आया ना यहाँ पर, ये जो फिफ्टीन आया है, ये समीशन ऑफ इस सीरीज का समीशन है। उसके बाद ये रॉन्ग है आपका, ठीक है, जो पाँच हज़ार आया है यहाँ पर, फाइव थाउजेंड आया, ये समीशन जो एक्स है, एक्स है वो गलत है, ये इनकरेक्ट है। तो अब हमें क्या करना होगा कि जो ये समीशन है इसमें हम क्या करेंगे, हमें क्या करना चाहिए था, फिफ्टी फाइव पढ़ना चाहिए था, वो हम ऐड कर देंगे और जो माइनस करेंगे जो हमें रॉन्ग नंबर हमने ऐड किया था। तो जब तुम इसको निकालोगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी, एटी फाइव में से अगर फिफ्टी गया, एटी फाइव में से फिफ्टी फाइव जाएगा तो ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड माइनस थर्टी और फिर इसकी वैल्यू निकल कर आएगी फोर्टी नाइन सेवन जीरो। इस तरीके से जो ये फोर्टी नाइन सेवन जीरो आई है समीशन ऑफ करेक्ट जो सीरीज़ का एक्चुअल मतलब, अ, समीशन होना चाहिए था वो निकल कर आ गया। ठीक है, तो अब आपका ये निकल कर आया है तो आप मीन निकालोगे ऐसे और इसको कर दोगे forty nine seven zero divide by hundred, तो मीन कितना आ जाएगा forty nine point seven zero. तो जो इसका आंसर होगा वो होगा थर्ड। तो इस तरीके से आप इसको जब भी ऐसी कोई रॉन्ग दिखे, ठीक है ना, तो उस रॉन्ग वाला अगर ऐसा है तो आप उसको इस तरीके से सोल्व कर लोगे। तो कैसे निकाला आपने, correct mean equal to correct summation of X divide by N. उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें क्या है कि following are the marks of ten students in statistics in class twelfth examination, ये दिए हुए हैं, कोई भी मतलब क्लास, अ, टेंथ के स्टूडेंट्स हैं उनके ये मार्क्स दिए हुए हैं। तो हमने यहाँ पर, अ, वो निकालनी है, मोड की वैल्यू निकालनी है। तो जो अगर हम वैल्यू ऑफ मोड निकालते हैं ना, वैल्यू ऑफ मोड, तो क्या होती है, mode is the highest frequency, ठीक है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी जिसकी ज़्यादा होगी, मतलब जिसकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होगी वही मोड होगा। तो इनमें देखो आप, अ, कौन ज़्यादा बार आया, अगर आप देखोगे फिफ्टी, फिफ्टी को अगर आप देखोगे तो फिफ्टी तो एक बार आया, ठीक है ना, फिफ्टी एक बार आया है, सेवेंटी टू भी एक बार आया है, ये बाकी सारे के सारे एक बार आए हैं, सिर्फ जो थर्टी सिक्स है ना, थर्टी सिक्स ये दो बार आया, ठीक है ना, क्योंकि एक ये हो गया। उसके बाद ये सारे के सारे सारे के सारे एक बार आए, फोर्टी एट एक दो तीन, तो सबसे ज़्यादा बार कौन सा नंबर आया, फोर्टी एट, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी एट। और ये, अ, अगर हम देखें तो फोर्टी एट फिफ्टी, ठीक है ना, तो इसको ऐसे ही आप फाइंड आउट करोगे, जब आपसे वैल्यू ऑफ मोड पूछेगा ना तो इसी तरीके से आप इसको निकाल लोगे। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें कि identify the correct formula of harmonic mean, ठीक है, correct formula for harmonic mean क्या होता है, देखिए if A and B are two numbers, ठीक है ना, ये दो नंबर्स है, हार्मोनिक मीन ये क्या होता है, जो एन होता है ना, ये नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, तो इसको जब हम निकालते तो ये निकलता है ऐसे, जैसे ये वन ए था ना तो वन बाई प्लस, तो ये दो नंबर थे ना ए और बी, तो इसको जब हम करेंगे तो ये हो जाएगा इस तरीके से लिखा जाएगा, ये वन अपॉन में summation of X, sorry X I, ये समीशन है, तो ये इस तरीके से लिखा जाएगा।
ठीक है, अब आप इसको किस तरीके से लिख सकते हैं इस फॉर्मूले को, N divide by number of observation कितना, एन, ठीक है, और एन जितने भी होते हैं नंबर उनकी बात की जा रही है, बस इसको डिवाइड कर दोगे summation of one divide by X I. तो जो ये सीरीज होगी ना, इसमें देख लेते हैं, इसका शायद जो आंसर होना चाहिए शायद का यही होगा कि ना तो ये होगा प्लस वन वाला, ना ये होगा, ना ये होगा, आंसर होगा ये सेकंड वाला। तो आप इस तरीके से, और अगर आप स्टेटिस्टिक्स का जो अभी हम पोर्शन कर रहे हैं, अगर आप ECO-GURU चैनल पर जाओगे ना, ECO-GURU economics classes, ठीक है, आप ECO-GURU लिख के लिख देना बाय शीला अहलावत। यहाँ पर एक मैराथन बनाई हुई है स्टैटिस्टिक्स की, इसी चैनल के ऊपर सारे क्वेश्चन पेपर सोल्व हुए हैं। अचीवर्स एकेडमी पर भी आपको सारे, मतलब कुछ पेपर मिल जाएंगे, जो नहीं होगा एक आध वो सारे के सारे आपको वहाँ पर मिलेंगे। तो इस तरीके से आप वहाँ पर सर्च करोगे। अगर आपको फिर भी सर्चिंग में ना आए तो आप इस नंबर पर nine four six eight double zero eight nine double zero पर मैसेज कीजिए, ठीक है, वहाँ पर मैं आपको ये लिंक शेयर कर दूँगी। तो ये वाले सारा का सारा इस तरीके से आप इस स्टेट को करके जाओगे सारे फॉर्मूले, ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन रॉन्ग ना हो। उसके बाद हम चलते हैं question number sixty, two sixty six, यानी कि हमारा तो नंबर ये छः है। What will be the value of standard deviation. अब देखो स्टैंडर्ड डेविएशन से क्वेश्चन पूछा गया है कि स्टैंडर्ड डेविएशन जो है इसके एक तरीके से वैल्यू ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन निकालनी है। तो आपको पहले स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला पता होगा तभी तो निकालोगे। इसको हम देखते हैं, जैसे सीरीज दी हुई है दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर, ठीक है, तो ये जो मीन वाला फॉर्मूला होता है वहीं से ही इसकी वैल्यू निकल कर आ जाएगी अर्थमेटिक मीन से बल्कि। तो एक सीरीज है, इस सीरीज को पहले हम लिख लेते हैं, ये टेन से सेवेंटी तक है, तो ten twenty thirty forty fifty sixty seventy हमने लिख लिया इसको। उसके बाद दोबारा लिख दिया एक बार, ये सीरीज हमारी टेन है, twenty thirty forty fifty sixty seventy ऐसे दी हुई है, ठीक है। फिर इसका हम क्या करेंगे, इसका मीन निकालने के लिए हम क्या करेंगे, समीशन करेंगे इसका, ठीक है ना, समीशन कर देंगे तो इसका समीशन आएगा, अगर आप देखोगे इसका आएगा टू सेवन टू एट्टी, ठीक है। जब आप इसको नंबर कितने हैं, सात है, तो यानी कि एन, तो ये सेवन से हम डिवाइड कर देंगे तो मीन निकल कर आ जाएगा इसका फोर्टी। अब हम क्या करेंगे, ये जो सीरीज है, ये जो सीरीज है, ये यहाँ पर ये ऊपर बार नहीं है, बार लगने के बाद तो ये हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा, क्या बोलते हैं इसको, मीन, ठीक है ना, ये नहीं है आप इसका। तो अब हम क्या करेंगे, इस सीरीज में से इसके मीन को माइनस करेंगे, ठीक है। हम देखेंगे कि जो ये मीन है अपनी सीरीज से कितनी दूरी पर है, तो हम करेंगे सीरीज में से टेन में से अगर आप फोर्टी माइनस करोगे तो कितना आएगा, माइनस थर्टी आ जाएगा। फिर फोर्टी, फोर्टी में से सबको माइनस करना, तो माइनस आप नहीं सीरीज में से कर रहे हैं ना, तो सीरीज ट्वेंटी ट्वेंटी में से फोर्टी माइनस करोगे तो माइनस ट्वेंटी आएगा। फिर यहाँ पर माइनस टेन आएगा, यहाँ पर जीरो आएगी, यहाँ पर आपका आएगा टेन ट्वेंटी और थर्टी।
ठीक है। तो जब भी हम इसका अगर समेशन करते हैं तो आप इसका समेशन करके देखना, सारे ये माइनस वाले होते हैं और ये प्लस वाले होते हैं। जो माइनस और प्लस वाले होते हैं तो अगर इनका आप समेशन करते हो ना तो इनका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसलिए हम क्या करते हैं, इस डिफरेंस को हम का हम क्या कर लेते हैं, स्केयर कर लेते हैं, ठीक है, इसका स्केयर कर लेते हैं। तो थर्टी का स्केयर जब स्केयर करोगे तो इस माइनस वाले किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, प्लस में हो जाएंगे। तो ये आएगा नाइन हंड्रेड, ये आएगा फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड, ये आएगा आपका हंड्रेड, और यहाँ पर तो जीरो रहेगा ही, ये आपका हंड्रेड हो जाएगा, ये आपका फोर हंड्रेड हो जाएगा, ये आपका नाइन हंड्रेड हो जाएगा। अब इनकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, आ जाएगी दो हज़ार आठ सौ, ठीक है, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। अब आपको पता होना चाहिए कि जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसका फॉर्मूला क्या होता है। स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला होता है इस तरीके से, ये सिग्मा होता है, उसके बाद ये अंडर रूट होता है, इसके अंदर होता है समेशन एक्स यानी कि सीरीज में से इसके मीन को माइनस करो, फिर उसको स्केयर करो और फिर उसको एन से डिवाइड करो, ठीक है। जब आप इतना काम करते हो तो ये आपका स्टैंडर्ड डेविएशन निकल कर आता है। तो ये स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला है। तो आपको ये पूरी पूरी सीक्वेंस से समझ में आई होगी। तो आप इसको करो, इसकी वैल्यू कितनी निकल कर आई थी, ये आई थी वैल्यू इसकी निकल कर, तो इसके अंदर आप रख दोगे, ठीक है, इसको हमने रख दिया और इसको हमने सेवन से इसको डिवाइड कर दिया। जब हमने इसको सेवन से डिवाइड किया, अगर हम बात करें इसकी, तो हमने अगर इसको सेवन से डिवाइड किया, अच्छा नीचे निकला हुआ, एक मिनट दोबारा ही कर देती हूँ। देखो जब हमने इसको सेवन से डिवाइड किया तो यहाँ पर ये वैल्यू आई, एक सेकेंड थोड़ा सा ऊपर करते हैं यहाँ पर, कि ये है आपका इस तरीके से हमने इसको सेवन से डिवाइड कर दिया तो ये हो गया अंडर रूट फोर हंड्रेड, ठीक है। तो फिर इसका क्या करोगे, जब इसका रूट हटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, आंसर आएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो इसका ट्वेंटी आंसर आएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, तो ये इसका करेक्ट रहेगा। उसके बाद आता फिर भी ये इसका सोल्यूशन है, आप देख सकते हो ये इसी तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। और कई बार हम इसको इस तरीके से भी लिख लेते हैं, जैसे मैंने लिखा हुआ ना कि ये वाला ऐसे करके कि सीरीज़ में से उसको हमने मीन को माइनस किया, फिर इसका समेशन किया और फिर उसका स्केयर किया। तो इसको छोटे उसमें हम लिख सकते हैं, ये वाला लिखा हुआ ना तो ये यही है, ये जो था ना एक्स माइनस एक्स बार का स्केयर, ठीक है, इसको सिंपल में लिख देते हैं summation of small x square, formula वही है। उसके बाद आता है question seven, time reversal test is satisfy when. तो जो ये टेस्ट है ना, जब आप टाइम सीरीज करोगे तो वहाँ पर से आपको सारे के सारे ये जो टेस्ट है, ठीक है, factor reversal, time reversal, Fisher, ठीक है, तो इन सब के टेस्ट आपको उनके फॉर्मूले पता होने चाहिए। और जो मैंने वो मैराथन करवाई हुई है उसमें ये सारे के सारे फॉर्मूले हैं। तो क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, तो देखिए इसको हम देखते हैं टाइम रिवर्सल टेस्ट सेटिस्फाई किसको करता है, तो इसको ये फॉर्मूला ही आपको पता होना चाहिए कि B zero one into P one zero, अगर इनकी हम मल्टीप्लाई करते तो ये वन के इक्वल आती है, तो वन आंसर नंबर जो थर्ड होगा वो इसका करेक्ट होगा। उसके बाद आता है कि which of the following Which of the following are correct, इनमें से क्या करेक्ट है? तो देखते हैं इसके अंदर कि इन द शॉर्ट रन, अल्पकाल की बात करें, as long as average product increase, तो करें कि जो एवरेज प्रोडक्ट है ना वो क्या करता, इंक्रीज करता। Marginal product is greater than the average product, the average product start decline before the marginal product. देखो क्या बोला गया इसमें कि देखो ये आपका दिखाया गया है कि ये आपका एवरेज प्रोडक्शन है, ये आपका मार्जिनल प्रोडक्शन है, इस चीज़ की बात की गई है। इसको एक बार हिंदी में देखते हैं कि अल्पकाल में जब तक, देखो कि इन द शॉर्ट रन, अल्पकाल में as long as average product increase, यानी कि जब तक आपका एवरेज प्रोडक्शन इंक्रीज करता है, मार्जिनल प्रोडक्ट जो है ग्रेटर देन होता है एवरेज प्रोडक्ट से। क्या बोला इन्होंने कि जब एवरेज प्रोडक्ट इंक्रीज करता है, ए पी आपका इंक्रीज करता है, ठीक है, तो वो करें कि वहाँ पर मार्जिनल प्रोडक्ट जो है ग्रेटर देन होता है। अब देख लेते होता है या नहीं, ये आपका एवरेज प्रोडक्शन है, ये आपका मार्जिनल प्रोडक्शन है, ठीक है ना। मार्जिनल प्रोडक्शन आपका मैक्सिमम होता है पहले एवरेज प्रोडक्शन, उसके बाद एवरेज प्रोडक्शन मैक्सिमम होता है। ये चेंज को दिखाता है, ये टोटल को दिखाता है। तो यहाँ पर एक चीज़ देखिए, ये इस पॉइंट से पहले आपका मार्जिनल प्रोडक्शन जो है ना वो ग्रेटर देन है एवरेज से। इसके बाद ये जहाँ पर ये मैक्सिमम होता है वहीं पर आपका मार्जिनल प्रोडक्शन इसको ऊपर से कट करता है एमपी। उसके बाद क्या है, एपी ग्रेटर देन होता है एमपी से, ठीक है। तो इसको देखो एक बार पढ़ो कि अल्पकाल में यानी कि शॉर्ट रन में जब तक औसत उत्पाद बढ़ रहा होता है, सीमांत उत्पाद औसत उत्पाद से अधिक होता है। बिल्कुल करेक्ट बात है, क्योंकि आप देखोगे कि जब तक हमारा प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहा होता है, औसत उत्पाद बढ़ रहा है, यानी कि एवरेज प्रोडक्शन इंक्रीज करता है, तो देखिए एवरेज प्रोडक्शन इंक्रीज कर रहा है, उसी पॉइंट तक आपका उससे ज़्यादा रहेगा मार्जिनल प्रोडक्शन, ये बात ठीक है। सेकंड है कि एवरेज प्रोडक्शन मार्जिनल प्रोडक्शन से पहले घटना शुरू हो जाता, नहीं तो कहें कि एवरेज प्रोडक्शन बाद में गिरेगा, ठीक है ना, ये तो इस पॉइंट के बाद एकदम से गिरता, वो उसके बाद गिरता, तो जो सेकंड ऑप्शन होगा वो आपका रॉन्ग है, ठीक है ना। एवरेज प्रोडक्शन मार्जिनल प्रोडक्शन से, ठीक है, एवरेज प्रोडक्शन मार्जिनल प्रोडक्शन से पहले घटना शुरू होता है, नहीं, ठीक है ना। तो पहले वाला जो है ना वो करेक्ट है, फर्स्ट वाला, एक सेकंड, जो फर्स्ट वाला है वो आपका करेक्ट है और जो सेकंड वाला है वो आपका गलत है कि the average product start decline before the marginal production, ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी आपने डायग्राम में देखा ना कि ये आपका मार्जिनल प्रोडक्शन है, ठीक है, और ये आपका एवरेज प्रोडक्शन है, एवरेज प्रोडक्शन है। तो आपने देख लिया कि मार्जिनल प्रोडक्शन ही पहले घटता है, उसके बाद एवरेज प्रोडक्शन घटता है, ये इसका मैक्सिमम पॉइंट होता है। तो ये इनका जो रिलेशन है ना, ए पी का, एम पी का, एम सी का, ए सी का, तो ये सारे रिलेशन आपको जब आप कॉस्ट वाला चैप्टर करोगे, रेवेन्यू वाला चैप्टर करोगे, तो वहाँ से आपके ये क्लियर हो जाएंगे। तो आंसर बी इसका रॉन्ग है, तो इन्होंने करेक्ट पूछा तो ए आंसर ही इसका करेक्ट रहेगा। उसके बाद आता है कि which of the following is incorrect, ठीक है, तो ये कुछ फॉर्मूले दिए हैं तो उनको बताओ। तो ये करेंगे जो टी एफ सी का फॉर्मूला देखो, जब हम ए एफ सी निकालते हैं, average A F C, F C, A F C का फॉर्मूला क्या होता है, T F C divide by Q, ठीक है। उसके बाद आप ऐसे कर सकते हो कि जो टी एफ सी, अगर आप यहाँ पर टी एफ सी निकालोगे ए एफ सी आप निकालते हो T F C divide by Q. तो जब आप ए एफ सी निकालोगे तो क्या कैसे निकलेगा, ये इसकी ए एफ सी इंटू में Q equal to T F C हो जाएगा, ठीक है ना, टी एफ सी ऐसे निकलेगा। अगर आप ए वी सी निकालोगे तो क्या होगा, T V C divide by Q. तो अगर आपने टी वी सी निकालनी है तो इसके मल्टीप्लाई में आ जाएगा, इतना तो आप कर लोगे। शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट निकालोगे तो average variable cost plus average fix cost होगी, ठीक है ना। जब शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट निकालोगे तो क्या होगा, change in T C divide by change in Q, इसी तरीके से निकालोगे ना आप। या अगर मैं आपसे बात करूँ तो आप ऐसे निकालते हो ना, जब टी एफ सी निकालते हो तो क्या होता है, T F C A F C into में क्यू कर दिया, ठीक है ना, तो ये आपका क्या निकल जाएगा, टोटल फिक्स कॉस्ट। या देखो सोचो आप, टोटल कॉस्ट थी तो कैसे निकालते थे, fix cost plus variable cost, ऐसे निकालते थे ना, टोटल फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट, ये थी आपकी टोटल फिक्स कॉस्ट, ये थी आपकी टोटल वेरिएबल कॉस्ट। जब आप इनको क्यू से डिवाइड कर देते हो, ठीक है ना, तो ये क्या हो जाती है आपकी एवरेज फिक्स कॉस्ट, ये क्या हो जाती है आपकी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, और ये क्या हो जाती है आपकी एवरेज कॉस्ट। सिंपल समझो इनको। तो ए वी सी अगर आप निकालोगे तो क्या होगा, T V C divide by Q. अगर आप ए एफ सी निकालोगे तो T F C divide by Q. अगर आप ए सी निकालोगे तो ए एफ सी और ए वी सी आपके प्लस हो जाएंगे। अगर आप मार्जिनल कॉस्ट निकालोगे तो change in T C divide by change in Q. अब ये पूछ रहे हैं कि इनकरेक्ट इसमें कौन सा है, तो इनकरेक्ट देखो T F C, T F C का फॉर्मूला भी हमने देखा कि T F C, T F C होती है हमारी, अगर हमें टी एफ सी निकालनी है, एक मिनट, टी एफ सी कहाँ चली गई, ए एफ सी होती है हमारी, ए एफ सी निकालते पहले, ए एफ सी होती है हमारी T F C divide by Q, ठीक। तो टी एफ सी निकालोगे तो इसको इधर ले आओगे, A F C multiply Q equal to T F C. तो देख लेते हैं टी एफ सी, हाँ ये तो ठीक है, A F C into quantity. A V C देखो, जब आप ए वी सी निकालोगे एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, तो ये एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है, तो एवरेज वेरिएबल जब हम कॉस्ट निकालते हैं, ए वी सी अगर हम निकालते हैं एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, तो क्या होती है, T V C divide by Q होती है। तो अगर आप टी वी सी निकालोगे तो ए वी सी इंटू में Q equal to T V C निकल जाएगी। तो ए वी सी ये करेंगे कि T V C divide by output, ठीक है ना, तो A V C T V C divide by output, ठीक है। एवरेज कॉस्ट निकालते हो, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट, ठीक है, तो ये ठीक है। अच्छा, short run average cost, short run A V C plus A F C, ठीक है। उसके बाद मार्जिनल कॉस्ट, ये करें कि T C divide by quantity, नहीं ये होता आपका अगर एम सी होता है ना, change in T C divide by change in Q, तो इसलिए इसका इनकरेक्ट होगा ये सारे के सारे। तो कॉस्ट वाले सारे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। उसके बाद आता है Cobb Douglas production function. Cobb Douglas production function में alpha plus beta equal to one होते हैं तो कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल होता है। यदि ये ग्रेटर देन वन होते हैं तो इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल होते हैं। यदि ये दोनों के दोनों की वैल्यू जो है एक से कम आती है तो डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल होते हैं। तो ये करें कि ये अगर एक से ज़्यादा है, ठीक है ना, तो एक से ज़्यादा तो आपके क्या होंगे, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल होंगे। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट, ठीक है ना, तो फर्स्ट इसका उत्तर रहेगा ये वाला। उसके बाद आता है हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए कि रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की बात की गई है कि in the rectangular hyperbola demand curve की बात करें, the price elasticity of demand ये करेगी जब आपका इस तरीके से होगा, ठीक है ना, एग्री जो डिमांड कर्व है आपका अगर वो इस तरीके से तो करेगी वहाँ पर जो आपका प्राइस इलास्टिसिटी क्या होगी, तो वो होगी यूनिटरी इक्वल टू वन होगी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि जब यहाँ पर जब हमारा जो डिमांड कर्व है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होगा तो वहाँ पर प्राइस इलास्टिसिटी क्या होगी, इक्वल टू वन होगी। तो ये डिमांड वाले चैप्टर से है। उसके बाद आता है नेक्स्ट ट्वेल्व क्वेश्चन कि क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, ठीक है। तो क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की बात करते हैं। क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का फॉर्मूला क्या है, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, इसका फॉर्मूला कि percentage change in quantity of demand of X, ठीक है। नीचे आता है कि percentage change in price of Y. Cross elasticity का मतलब होता है कि प्राइस किसी और की, क्वांटिटी किसी और की। जब हम इसको ओपन करते हैं तो कैसे लिखते हैं, change in Q demand of X, ऐसे ही सिंपल जो हमारी क्वांटिटी होती है, एक सेकेंड इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लिखेंगे चेंज इन क्यू, या एक्स भी लिख लेते हैं सिंपल, यहाँ पर डिमांड ऑफ एक्स लिखो तो ऐसे लिख लेना। फिर सिंपल हमारी क्वांटिटी होगी, ऐसे ही फिर प्राइस में चेंज होगा और ऐसे ही हमारे सिंपल प्राइस होंगे, ठीक है ना, बिना चेंज के। अब इसको अगर आप चेंज करोगे तो किस तरीके से, ऊपर वाला फॉर्मूला सेम ही रहेगा, ये क्वांटिटी है, ये डी एक्स है, ये क्यू एक्स है, ये खाली क्यू डी एक्स है, और मल्टीप्लाई में चला जाएगा पी वाई ऊपर चला जाएगा और नीचे हो जाएगा हमारा चेंज इन पी वाई। और इसको और भी अगर स्टैंडर्ड तरीके से लिखोगे तो क्या करोगे, चेंज वाले अलग अलग कर दोगे आप, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा आपका, अगर लिखोगे तो इस साइड हो जाएगा आपका चेंज इन पी वाई और इन टू में हो जाएगा आपका P Y divide by quantity of D X, ठीक है। या मैंने आपको बताया ना कि डी की बजाय आप डी को लिख ना भी लिखोगे quantity of X price of Y इस तरीके से। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो आंसर कौन सा ठीक होगा, पहले वाले में देखो चेंज इन क्यू एक्स, ये पी एक्स, सेम प्राइस नहीं रहेंगे, ठीक है ना, प्राइस किसी और के क्वांटिटी। ये मैंने जब आपको ये वाला भी सारा सॉल्यूशन, चाहे वो हाइपरबोला वाला है चाहे ये वाला, ये सारा माइक्रो इकोनॉमिक्स की मैराथन क्लास है, वहाँ से आप इसको सोल्व कर सकते हो। तो सेम, ठीक है, प्राइस नहीं रहेंगे। देखो यहाँ पर प्राइस हो गया, यहाँ पर वाई रख दिया तो ये रॉन्ग हो गया, इसलिए सेकंड वाला जो ऑप्शन होगा ये आपका करेक्ट होगा। नीचे वाला क्यों नहीं होगा, यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ एक्स ऊपर चलेगा बजाय कि नीचे आना चाहिए था, ये इसलिए रॉन्ग होगा। यहाँ पर आपका ये फिर प्राइस वाला हो गया, ठीक है ना, तो ये यहाँ भी रॉन्ग था और यहाँ भी रॉन्ग है, तो इसका जो सेकंड ऑप्शन होगा यही ऑप्शन करेक्ट होगा। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके अंदर है कि which of the following is not correct, ठीक है, नॉट करेक्ट यानी कि इनमें से कौन सा सही नहीं है, ठीक है, सही नहीं पूछा उन्होंने ना, पूछा कि नॉट करेक्ट, जो करेक्ट नहीं यानी कि इनकरेक्ट। अगर हम सिंपल भाषा में पूछें तो ये पूछ रहे हैं कि इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है।
ठीक है ना, इस तरीके के क्वेश्चन में आप गड़बड़ करते हो ना, तो ये पूछा इन्होंने कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा। तो बजट लाइन को आप याद करो, बजट लाइन क्या होती है, बजट लाइन कैसी होती है कि price of X, budget line जब हम निकालते हैं ना तो वो होती है प्राइस ऑफ एक्स इंटू में क्वांटिटी ऑफ एक्स, ऐसे ही प्राइस ऑफ वाई इंटू में वाई, और इसको रखते हैं हम एम के बराबर। फिर आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, यहाँ हम निक-, निकालेंगे इस तरीके से, हम इसको इस साइड रखेंगे, इनको हम क्या करेंगे एम में से माइनस कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आता है फिर आप नेक-, नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, वाई इधर रहेगा, ये आपका M divide by P Y हो जाएगा और ये हो जाएगा P X divide by P Y और ये इंटू मैक्स, इसलिए तो ये क्या होता है, स्लोप होता है, ठीक है ना। तो स्लोप ऑफ बजट लाइन कौन सा होता है, ये वाला होता है, P X divide by P Y, minus लगा हुआ है इसके सामने, ठीक है ना, P X divide by P Y. जैसे आप निकालते हो ना M R S X Y, ठीक है ना, M marginal utility of X divide by marginal utility of Y, <coughs> ये क्या स्लोप ऑफ इंडिफरेंस कर्व। और जब इक्विलिब्रियम का पॉइंट होता है जहाँ पर price of X divide by price of Y, करते नहीं हो आप कि ये बजट लाइन है इसका स्लोप, और जहाँ पर इंडिफरेंस कर्व का स्लोप दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे, यानी कि marginal utility of X divide by marginal utility of Y, price of X divide by price of Y एक दूसरे के इक्वल होंगे, वहीं पर इक्विलिब्रियम होगा। तो इसमें से हम देख लेते हैं इसका ऑप्शन कौन सा रहेगा, ये करेक्ट देखते हैं पहले तो। देखो पहले वाला करेक्ट है बिल्कुल, हमने यही लिखा, हम्म, क्या लिख दिया हमने यहाँ पर, ये बाद में लिखा क्या, ठीक है, ये है पी एक्स इंटू में X plus E Y into में वाई इक्वल टू एम। आपके पास ये टोटल मनी होती है, आप इन दो वस्तुओं पर खर्च कर सकते हो, ठीक है ना। ये वाई वस्तु है, ये उसकी प्राइस, मान लिया जाए आपके पास सौ रुपये हैं तो सौ रुपये का आप कैसे बांटोगे, मान लिया जाए किसी वस्तु के दस रुपये प्राइस है, ठीक है ना, और आपने चार क्वांटिटी परचेज कर ली, यहाँ पर आपके चालीस रुपये खर्च हो जाते हैं। इधर अगर आपके अब कितने बचे सिक्सटी, तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि दस आपके प्राइस है, और भी कुछ हो सकता है, और यहाँ पर आपने छः क्वान्टिटी तो सिक्सटी, तो इस तरीके से आप, अ, खर्च करोगे। उसके बाद है कि इसका जो इनकरेक्ट अगर हम देखें तो इनकरेक्ट इसका सेकंड ही है, ठीक है ना। उसके बाद क्योंकि ये तो करेक्ट ही है M R S X Y, ठीक है। उसके बाद होगा ये वाला भी करेक्ट है, ठीक है ना, तो ये वाला भी करेक्ट हो गया आपका, ये वाला भी करेक्ट हो गया, ये वाला भी करेक्ट हो गया, तो इनकरेक्ट हुआ ये। तो आपको बजट लाइन का, अ, कैसे सोल्व करोगे, इंडिफरेंस कर्व का क्या फॉर्मूला होगा, तो ये आपको सारा सब कुछ पता होना चाहिए। तो इसका सेकंड ऑप्शन गलत होगा। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि which of the following is are correct regarding the cardinal utility. Cardinal utility क्या, जहाँ पर हम यूटिलिटी को वन टू थ्री फोर में मेजर करते हैं, तो कार्डिन, कार्डिनल यूटिलिटी का जो, अ, फार्मूला बनाते हो उसके, अ, फॉर्मूले जितने भी हैं उसके जितने डायग्राम आपको उनका पता होना चाहिए। तो देखिए ये टोटल यूटिलिटी होती है आपकी, ये टोटल यूटिलिटी होती है। उसके बाद ये मैक्सिमम होती है जहाँ पर आपकी मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, जीरो होती है। इससे पहले आपकी जब ये पॉजिटिव होती है तो मार्जिनल यूटिलिटी भी पॉजिटिव होती है बट डिक्लाइन कर रही होती है। उसके बाद जब ये डिक्लाइन करती है तो ये नेगेटिव होती है। तो इसको देखते हैं which of the following are correct regarding the cardinal utility.
कि the marginal utility diminish with increase in consumption of commodity. बिल्कुल सही बात है कि जब हम किसी वस्तु का ज़्यादा कंज्यूम करेंगे, ठीक है, तो उससे मिलने वाली जो यूटिलिटी है, जो सीमांत उपयोगिता, वो हमारी घटती चली जाएगी। फर्स्ट इसका क्या है, मतलब एक तरीके से ये बात इन्होंने सही बोली। Marginal utility can not be negative, नहीं हो, क्यों नहीं सकती? देखो मार्जिनल यूटिलिटी तो आपकी पॉजिटिव भी, ठीक है, जीरो भी और नेगेटिव भी, तीनों तरीके की होती है, ठीक। टोटल यूटिलिटी ऑलवेज क्या होती है, पॉजिटिव होती है, लेकिन मार्जिनल यूटिलिटी तीनों केस होती है। तो सेकंड तो इसका गलत है, तो इसका होगा हमारा केवल एक सही, तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट रहेगा। उसके बाद हम बात करते हैं कि which of the following is not correct. Not correct को ही आप not correct को मान लेना कि इनकरेक्ट, ठीक है ना, कि भैया आपसे इनकरेक्ट पूछ रहा है, यानी कि रॉन्ग पूछ रहा है, इनमें से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। सारे सही दिए हुए हैं, एक हमने इसमें से सही नहीं ढूंढना है। अब ये बोल रहे हैं आपको यहाँ पर कि दीर्घकाल औसत लागत वक्र यू आकार के होते हैं, ठीक है। एवरेज कॉस्ट पर आप देखते हो ना, ऐसे होते हैं एवरेज कॉस्ट पर, ठीक है। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र का नीचे की ओर गिरता हुआ भाग पैमाने के बढ़ते प्रतिफल, देखो ये आपके दिखाता है मतलब इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल को, ये आपके दिखाता है कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल, ये आपके दिखाता है डिक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल, ठीक, क्योंकि यहाँ पर लागतें घट रही होती हैं इसलिए फ़ायदा हो रहा होता है। यहाँ पर आपका कांस्टेंट है, जितने से फैक्टर को इंक्रीज करोगे उतने से आपका उत्पादन बढ़ जाएगा। यहाँ से आपके उत्पादन के साधन जो हो वो ज़्यादा लगेंगे, फैक्टर्स का ज़्यादा यूज होगा, लेकिन प्रोडक्शन कम निकल कर आएगा। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों ठीक है। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र का ऊपर की ओर बढ़ता हुआ भाग, यानी कि ऊपर इन ये डिक्रीजिंग को दिखा रहा है, ये सेकंड वाले ऑप्शन में इन्होंने बोला कि घटता हुआ भाग इंक्रीजिंग को दिखाता है, ये बढ़ता हुआ डिक्रीजिंग को दिखाता है, बिल्कुल ठीक है। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र दीर्घकालीन सीमांत लागत वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु पर काटता है। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र ये करें कि लॉन्ग रन जो एवरेज कॉस्ट करा है दीर्घकालीन, बल्कि इसका उल्टा होता है, आप देखते नहीं हो कि ये हमारा ए सी है और ये हमारा एम सी है, ठीक है, एम सी कट करता है ना कि A C. Long run average cost करो cuts the long run marginal cost करो एट इट्स मिनिमम पॉइंट, ये उल्टा होता है। यहाँ पर होता कि लॉन्ग रन हमारा मार्जिनल कॉस्ट करो cuts the long run average cost करो एट इट्स मिनिमम पॉइंट, इसलिए जो रॉन्ग है वो फोर्थ ही है। आपको पेपर में ये गलती हो सकती है क्योंकि आपको एक तो ये इनकरेक्ट में स्टार्टिंग में आप जब क्वेश्चन पढ़ोगे वहीं से गलत कर दोगे, उसके आप उसके बाद आप गलती कर सकते हो क्योंकि वहाँ पर बहुत आप एक तरीके से आपके मन में ये होता कि भाई क्वेश्चन गलत ना हो जाए, फिर भी गलत हो जाता है। क्यों? जो हम सोच कुछ रहे होते हैं और क्वेश्चन में पूछा गया कुछ और है, ठीक है। अब यहाँ पर ए सी, आप ए सी को एम सी पढ़ लो, एम सी को ए सी पढ़ लोगे तो अपने आप ही गलत हो जाएगा। देखो in case of perfect competition which one is not correct, देखो कितना ट्रिकी क्वेश्चन पूछे गए कि not correct है, कौन सा सही नहीं है, यानी कि वो इनकरेक्ट लिख देते, लेकिन बच्चे यहीं पर चार पाँच सेकंड लगा देंगे नॉट करेक्ट का मतलब क्या है, तो आप लिख लो not correct incorrect. अब परफेक्ट कॉम्पिटिशन आपको पता होना चाहिए ना, तो ठीक है, एम आर इक्वल टू कि जो मार्जिनल रेवेन्यू करा हुआ है, ओ सॉरी, यहाँ पर क्या पूछा इन्होंने कि परफेक्ट कंपटीशन में सीमांत आय कीमत के समान होते, क्या होता है A R equal to M R, बताओ।
देखो इस क्वेश्चन को सोचो आप कि परफेक्ट कंपटीशन की क्या क्या विशेषताएं होती हैं। देखो A R equal to M R होता है, ठीक है ना, ये एम सी होता है, ये आपका ए सी होता है लॉन्ग रन का ये। वैसे तो आप वहाँ पर normal profit, super normal profit, minimum loss सब कुछ देखते हो, ठीक है नहीं, लॉन्ग रन में सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट होता है उसका। तो और जब आप देखते हो यहाँ पर ये <clears throat> supply होती है, ये डिमांड होती है, इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है। एम आर इक्वल टू एक एम आर जो है is equal to price, ठीक है, ये करेक्ट हो गया। A R is higher than the price, गलत बात है ना कि जो है ना एवरेज रेवेन्यू औसत आय कीमत से अधिक होती है, ये तो गलती है। औसत आय कीमत से अधिक कैसे होगी? ए आर को ही हम क्या बोलते हैं, प्राइस तो होता है हमारा, क्योंकि जब आप निकालते हो टी आर टोटल रेवेन्यू कैसे होती है, टोटल रेवेन्यू को कैसे निकालते हो, पी इंटू में क्यू, ठीक है। और जब पी निकालते हो आप तो उसको किस तरीके से करोगे, जब पी इंटू में क्यू, यानी कि पी क्या है आपका प्राइस है, प्राइस इंटू में अगर क्यू करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, टी आर हो जाएगा। और इसको अगर आप क्यू से डिवाइड कर दोगे, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, ए आर हो जाएगा। और टी आर को देखो आप एक सेकेंड, जब टी आर का फॉर्मूला आपने देख लिया, पी इंटू क्यू है इन डिवाइड बाई क्यू, तो ये क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा, A R equal to P ही तो होता, तो ये तो गलत हो गया। तो जो रॉन्ग आंसर होगा उसका सेकंड ही होगा। औसत आय कीमत के समान होती है, बिल्कुल सही है, आर इक्वल टू पी। संतुलन अवस्था में मांग और सप्लाई दोनों एक दूसरे के बराबर होती है, ये भी ठीक है। उसके बाद आता है कि ये binding floor price leads to, ठीक है, तो फ्लोर प्राइस कौन, देखिए फ्लोर प्राइस की बात की गई है तो binding a binding floor price leads to, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस डायग्राम को आपको समझना होगा, ये है सप्लाई और ये है डिमांड। जो आपके फ्लोर प्राइस होते हैं ना, ये आपके इक्विलिब्रियम प्राइस होते हैं, इसको आप बोलते हैं इक्विलिब्रियम प्राइस। फ्लोर का मतलब वैसे तो फर्श होता है नीचे, नीचे वाला हिस्सा, और जब आप बात करते हो फ्लोर तो नीचे वाला होता है, एक होती है सीलिंग, सीलिंग का मतलब होता है ना ऊपर वाला हिस्सा, लेकिन इसमें आप ये मिस्टेक मत करना, इसमें जो आपके प्राइस होंगे वो होंगे फ्लोर प्राइस। आप जाओ ये वाले जो इक्विलिब्रियम प्राइस से ऊपर वाले जो प्राइस होते हैं वो आपका फ्लोर प्राइस होता है, ठीक है। ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, इससे ऊपर वाला जो प्राइस होगा ये फ्लोर प्राइस होगा। इसलिए यहाँ पर जो एक्सेस सप्लाई होगी, देखिए ये सप्लाई है और ये क्या है, डिमांड है, तो यहाँ पर एक्सेस सप्लाई को ही हम क्या बोलेंगे, फ्लोर प्राइस। या आपसे पूछे कि फ्लोर प्राइस पर क्या होता है, एक्सेस सप्लाई होती है, ठीक है, क्योंकि सप्लाई ज़्यादा। यदि वो पूछता प्राइस सीलिंग, ठीक है, अगर वो आपसे पूछता प्राइस सीलिंग तो इसका उल्टा कर देते आप कि ये सप्लाई है, ये डिमांड है, ये इक्विलिब्रियम प्राइस है, इससे नीचे जो होगा, ठीक है, ये जो होगा ना जहाँ पर डिमांड एक्सेस होगी, एक्सेस डिमांड होगी, तो इस ये होगा आपका सीलिंग प्राइस या प्राइस सीलिंग, ठीक है, तो ये वाला होगा। तो यहाँ पर आपकी एक्सेस डिमांड है, वहाँ पर आपकी एक्सेस सप्लाई है। तो इस क्वेश्चन को आप रॉन्ग मत कीजिए। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये आपने देख लिया, इसका हमने फ्लोर प्राइस में क्या होगा, एक्सेस फ्लोर प्राइस में आपकी एक्सेस सप्लाई होगी, तो ये क्वेश्चन ठीक हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सेकंड। उसके बाद है प्राइस सीलिंग, देखो इन्होंने पूछा ही है, तो नीचे वाले में था ना एक्सेस, क्या हो जाएगी यहाँ पर डिमांड हो जाएगी, ठीक है ना, ये वाला डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई क्या है कम है, तो एक्सेस डिमांड हो जाएगी, इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। उसके बाद आता है एक क्वेश्चन दिया हुआ है, given the following demand and supply equation दी हुई है, ठीक है, तो यहाँ पर डिमांड इक्वेशन दी हुई है हमारी ये ट्वेल्व हंड्रेड माइनस पी और सप्लाई इक्वेशन दी हुई है nine hundred two P, what will be equilibrium price, ठीक है, तो इक्विलिब्रियम प्राइस क्या है, तो जब हम इक्विलिब्रियम प्राइस निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, डिमांड इक्वेशन को और सप्लाई इक्वेशन को एक दूसरे के बराबर कर देंगे। तो डिमांड है हमारी ये इतनी, ठीक है, और सप्लाई है हमारी nine hundred plus two P. उसके बाद अगर आप करोगे इसको इस तरीके से कि आप इसको उस साइड ले जाओगे, ये हो जाएगा इधर थ्री पी, ठीक है, और इधर अगर आप लेकर आओगे नाइन हंड्रेड को तो ये इसमें से नाइन हंड्रेड में से ट्वेल्व हंड्रेड में से नाइन हंड्रेड जाएंगे तो हो जाएगा थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो अब थ्री हंड्रेड को यहाँ से थ्री कट हो जाएगा, तो यहाँ पर ये निकल कर आ जाएगा आपका हंड्रेड, ठीक। तो आपने देखा कि जो प्राइस निकल कर आया वो कितना है आपका हंड्रेड। तो इन्होंने पूछा था कि इक्विलिब्रियम प्राइस क्या है, तो इक्विलिब्रियम प्राइस हो जाएगा आपका नाइन हंड्रेड। समझ में आया? सिर्फ इस इक्वेशन को दोनों को इक्वल करना तो आपका प्राइस निकल जाएगा, क्योंकि ये डिमांड सप्लाई और ये डिमांड, तो इक्विलिब्रियम प्राइस यही तो होता है, तो ऐसे इसको आप निकाल लोगे। If the total expenditure, if the total expenditure on good and its price move in opposite direction, the price elasticity will be. देखिए जब आप टोटल एक्सपेंडिचर मेथड करते हो, ठीक है ना, कि यदि एक वस्तु पर कुल व्यय एवं उस वस्तु की कीमत में विपरीत संबंध है, यानी कि प्राइस इंक्रीज हो और टोटल एक्सपेंडिचर क्या हो, डिक्रीज हो, तो ये होती है इलास्टिसिटी आपकी ग्रेटर देन वन, ठीक है, क्या होती है, ग्रेटर देन वन होती है। और जब ये दोनों सेम डायरेक्शन में चलते हैं, प्राइस बढ़ने से टोटल एक्सपेंडिचर भी बढ़े और प्राइस के घटने से ये घट जाए, इसका अपोजिट डायरेक्शन तो ये घटेगा तो ये बढ़ेगा, तो ये होती है आपकी लेस देन वन। और जब प्राइस चाहे इंक्रीज हो चाहे प्राइस डिक्रीज हो, टोटल एक्सपेंडिचर कॉन्स्टेंट रहे, तो यहाँ पर होती है आपकी इक्वल टू वन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो क्या है कि अगर ये सेम डायरेक्शन में काम करते तो लेस देन वन, यदि अपोजिट डायरेक्शन में काम करते तो ग्रेटर देन वन। यहाँ पर आप देखते हो ना ये सेम डायरेक्शन में काम करते हैं, ठीक है ना, जैसे प्राइस बढ़ता है वैसे टोटल एक्सपेंडिचर भी बढ़ जाता है। यहाँ पर ये प्राइस के बढ़ने से, ठीक है ना, प्राइस इंक्रीज हो चाहे वो डिक्रीज हो, लेकिन टोटल एक्सपेंडिचर आपका कांस्टेंट है इस पॉइंट तक, यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद यदि प्राइस बढ़ता तो टोटल एक्सपेंडिचर घटता, यदि घटता तो बढ़ता इस ऊपर, तो ये ग्रेटर देन वन है। तो ये डायग्राम आपने बीए में ट्वेल्थ में सब जगह किया हुआ। तो इसका मतलब हो गया जब अपोजिट डायरेक्शन में ये काम करते हैं तो मोर देन वन होगी, तो ऑप्शन हो जाएगा सेकंड। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर, ये आईडी नंबर है टू एटी वन, ठीक है, आप देख लेना कौन सा नंबर बनेगा, ये नाइनटीन ट्वेंटी शायद ट्वेंटी वन होगा ये, ठीक है ना, ट्वेंटी वन क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर आप देखिए अब ये आपसे पूछ रहे हैं ये वाला क्वेश्चन जो है ना, the shape of unitary elasticity demand curve, unitary elasticity of demand curve कैसा होता है? अभी तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला इन्होंने पूछा था, बार बार इस दो तीन क्वेश्चन तो सेम ही रिपीट हो लिए। यहाँ पर elasticity of demand equal to one, इसको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ही बोलते हैं, तो ये वही है, ठीक है। तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा इसका करेक्ट। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसकी टेबल बताती हूँ आपको, वही लर्न कर लेना कि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट है, ठीक है, इनकम इफेक्ट है, प्राइस इफेक्ट है, ये सारी चीज़ें। इसमें आप देखो substitution effect, income effect, price effect. Normal goods होती है, इन्फीरियर गुड्स होती है और गिफिन गुड्स होती है। वैसे तो आप जानते हो कि मैंने सारी चीज़ें सिलेबस में बहुत अच्छे से करवाई है, नॉर्मल गुड्स क्या है, इन्फीरियर गुड्स क्या है, गिफिन गुड्स क्या है। तो अब इसकी टेबल आपको लर्न करनी है, चाहे आपने अचीवर्स अकेडमी पर कोर्स परचेज कर रखा है या नहीं कर रखा, सबको ये टेबल लर्न करनी है। जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट होता है वो क्या होता है, नेगेटिव नॉर्मल गुड्स में, ठीक है। इनकम इफेक्ट भी अगर आप देखोगे ना, एक सेकंड रुको, अभी मैंने यहाँ पर कुछ करना है, इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं। अब देखो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है ना नॉर्मल गुड्स में होता है कैसा, तो ये तो ऑलवेज नेगेटिव रहेगा, ठीक है, चाहे नॉर्मल गुड्स हो, चाहे इन्फीरियर गुड्स हो, चाहे गिफिन गुड्स हो, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। उसके बाद आप देखिए जो इनकम इफेक्ट है ना, अगर आप ये जो मैं बता रही हूँ, अगर ये लगा कर आते हो तो आपको क्वेश्चन मिलेंगे, भले ही वो आपका एक बार रॉन्ग दे दे, लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आते हैं ना कि जो जो क्वेश्चन रॉन्ग है, अगर मतलब आपको लगता है कि रॉन्ग है तो इनके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाओ, तो ऑब्जेक्शन लगा सकते हो आप। ऑब्जेक्शन के लिए आप क्या कर सकते हो, जो बुक है क्या बोलते हैं मतलब माइक्रो इकोनॉमिक्स की, तो वो आपको मैं ऑथेंटिक प्रूफ दे दूंगी, तो वहाँ से आपका कोर्स सोनियस की जो बुक्स है तो उसका आप यहाँ पर प्रूफ लगाकर आप इसके आंसर जो है उसको करेक्ट करवा सकते हो, मार्क्स ले सकते हो, क्योंकि करेक्ट यही है। सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है उसका जो एक तरीके से यहाँ पर आप देखोगे वो नेगेटिव होता है, इनकम इफेक्ट भी नेगेटिव होता है, प्राइस इफेक्ट भी नेगेटिव होता है, ठीक है। तीनों नॉर्मल गुड्स में आपने क्या पढ़ा वहाँ पर कि इनकम इफेक्ट क्या पढ़ा, पॉजिटिव पढ़ा, ठीक है, जो आप इंडियन ऑथर को पढ़ते हो, लेकिन फॉरेन ऑथर में क्या है, ये नेगेटिव है, ये इसका रीजन मैंने आपको बताया हुआ है। उसके बाद देखो जो इन्फीरियर गुड्स है ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है और ये नेगेटिव होता है। उसके बाद जो गिफिन गुड्स आती हैं ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है, और प्राइस इफेक्ट पे क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो इसको आप याद करोगे, वो आपसे पूछते हैं कि नॉर्मल गुड्स के केस में जो इन सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट है वो ग्रेटर देन होता है इनकम इफेक्ट, तो आप बताओगे सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट। इंफीरियर गुड्स में कौन सा आपका जो है ना वो भी सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या ग्रेटर देन होता है। गिफिन गुड्स में क्या होता है आपका इनकम इफेक्ट ग्रेटर देन होता है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से। तो इन चीज़ों को आप याद कर लेना, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना। तो इसमें उन्होंने पूछा कि which of the following is true, ठीक है, तो इसमें क्या ट्रू है, तो आप देखो इसमें ट्रू क्या है इसके अकॉर्डिंग कि which of the following is true case of Giffen goods. Giffen goods में देखो इसमें इनकम इफेक्ट क्या है, ग्रेटर देन है सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से, तो इसमें देखो इनकम इफेक्ट ये तो होगा नहीं गिफिन गुड्स में, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ये भी नहीं होगा, income effect greater than substitution effect, ठीक है ना, तो इनकम इफेक्ट तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। तो इस टेबल को आप अच्छे से कर लेना। उसके बाद हम चलते हैं The demand for a good, ठीक है, तो the demand for a good and the price of its complementary goods will be dash related, कि एक वस्तु की मांग एवं उसके पूरक वस्तु की कीमत में कैसा संबंध होता है। तो आप सभी जानते हो कि इनमें कैसा रिलेशन होता है, नेगेटिव रिलेशन होता है, ठीक है। तो इसका नेगेटिव रिलेशन होगा कि एक वस्तु की मांग और उसकी जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है उसकी कीमत में कैसा रिलेशन होगा, नेगेटिव रिलेशन होगा। तो आंसर थर्ड सेकंड। उसके बाद है कि सपोज कीजिए, जो सपोज कीजिए X and Y are substitutes goods, ठीक है, एक्स और वाई दोनों क्या है, substitute goods, and if price of Y increase the demand curve of X will, ये माना कि एक्स एवं वाई दोनों स्थानापन्न वस्तुएँ हैं और यदि वाई की कीमत बढ़ती है तो एक्स के मांग वक्र को क्या होगा, दाईं ओर खिसकेगा, बाईं ओर खिसकेगा, कोई बदलाव नहीं होगा। तो इसके डायग्राम को आपको बनाकर देखना पड़ेगा। देखो इसका डायग्राम बनाते हैं हम, देखिए डायग्राम को बना लेते पहले, ये पहले लिख लेते। देखो ये एक्स क्या है, मान लेते हैं कि अब कॉफ़ी है ये, ठीक है, वाई क्या है, मान लेते कि टी है। ये इन्होंने पूछा आपको, माना कि एक्स एवं वाई दोनों सब्सटीट्यूट्स गुड्स हैं, तो वाई की कीमत यानी कि वाई कीमत, वाई जो कमोडिटी यदि इसके प्राइस इंक्रीज हो जाते हैं तो एक्स वस्तु के डिमांड कर्व के साथ क्या होगा। तो क्वांटिटी ऑफ एक्स की बात की जा रही है और प्राइस ऑफ वाई की बात की जा रही है। तो यदि इसके प्राइस इंक्रीज हो जाते हैं तो जो क्वांटिटी ऑफ एक्स है उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, क्वांटिटी ऑफ एक्स कमोडिटी की डिमांड क्या हो जाएगी, वो इंक्रीज हो जाएगी उसके सेम प्राइस पर, क्योंकि जो सब्सटीट्यूट्स गुड्स है उसकी कीमत क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। तो ऐसे बनाएँगे हम कि यहाँ पर ये डिमांड ऑफ कॉफ़ी है, ये दिए हुए प्राइस है, इस दिए हुए प्राइस पर ही जो इस कॉफ़ी की डिमांड है वो डीसी से डीसी वन हो जाएगी। तो इसमें है क्या कि जो डिमांड कर्व है एक्स कमोडिटी का वो कहाँ पर जाएगा, तो वो राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा। तो आंसर फर्स्ट इसका करेक्ट रहेगा। उसके बाद हम बात करते हैं 285 नंबर वाला जो क्वेश्चन है, डिमांड फंक्शन यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। डिमांड फंक्शन इन्होंने दिया है टेन माइनस पी, ठीक है, ए व्यक्ति का।